हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त ejaz shah। फ्रेंड्स, 24 आवर्स ओनली, बहुत ज़्यादा टाइम अब हमारे पास यहाँ पर नहीं रह गया। वो घड़ी शायद <laughs> बहुत जल्द आने वाली है जिसका इंतज़ार बड़े दिनों से यहाँ पर किया जा रहा है। बहुत सारे लोग ऐसा भी समझ रहे हैं कि शायद shibarium इस कॉन्फ्रेंस के अंदर ही रिलीज़ कर दिया जाए, लेकिन I don't know why मुझे ऐसा नहीं लगता कि shibarium जो है वो इसी दिन रिलीज़ कर दिया जाएगा। ठीक है, ये तो मैंने मतलब अपनी तरफ से यहाँ पर ही इंट्रो से पहले ही इवन जो है वो आपको यहाँ पर एक न्यूज़ दे दी है, लेकिन इसकी और भी डिटेल जो है वो मैं आगे चलकर आपको दूंगा। अच्छा, इसके अलावा 24 आवर्स के अंदर क्या कुछ होने वाला है, bone की प्राइस को भी यहाँ पर देखेंगे। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पर Shiba Inu की प्राइस जो है उस पर भी ब्रीफ करूंगा, बताऊंगा कि ये कहां तक जा सकता है, नीचे अगर आया तो कहां तक, ऊपर गया तो फिर कहां तक जा सकता है। वीडियो को देखना कंटिन्यू कीजिएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वंस अगेन वीडियो को लाइक करना मत दोस्तों भूला करें, कमेंट करना मत भूला करें, और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलें। सबसे पहले यहाँ पर जो चीज़ आपके साथ शेयर करता हूँ दोस्तों वो एक न्यूज़ है, और वो मतलब मेरी नज़र में एक अच्छी न्यूज़ है कि Shiba Inu sees epic 1.1 billion SHIB weekly burn first time in months. मतलब बड़े मंथ्स के बाद यहाँ पर एक डेवलपमेंट हुई है कि 1.1 बिलियन टोकन जो है विद इन अ वीक यहाँ पर बर्न किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं shib बर्न की तरफ से यहाँ पर डेटा दिया गया है और ये है कि in the last seven days there have been a total of, मतलब उसके बाद फिगर है 1.1 something billion SHIB tokens burned in 217 transactions. तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है और मेरा ख्याल है कि ये एक नया स्टार्टअप भी पॉसिबली हो सकता है कि बर्निंग्स यहाँ पर हो। ठीक है, लेकिन ये बर्निंग वो है जो कि कम्युनिटी और मतलब शिबोशीज की जो ट्रेडिंग वगैरह होती है वहाँ से हो रही है। Shiba Inu की जो ब्लॉकचेन है shibarium, वहाँ से जो बर्निंग होनी है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि कितनी होनी है। रिसेंटली मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था तो वो ये कह रहे थे कि अभी कंफर्म भी नहीं है, नो डाउट कंफर्म नहीं है, ट्रिलियंस ऑफ the ship जो है वो कहा जा रहा था कि जो ईयरली बर्न कर दिए जाएंगे यहाँ पर shibarium की जानिब से। तो अब वो कितने होते हैं, क्या मैकेनिज्म बनता है, आने वाला वक्त ही बताएगा। ये जो वर्ल्ड पेपर कह रहे हैं वहां से हमें ये सारी चीज़ें पता चलेगी। एक और न्यूज़ भी आपके साथ शेयर करता चलूं, सतोशी कुसामा ने रिसेंटली यहाँ पर एक और चीज़ भी कही है और वो ये है कि वर्ल्ड पेपर जो है हमारा, मतलब ये जो जिसको हम वाइट पेपर नॉर्मली कहते हैं, वो इतना बड़ा है कि हम उसको डिफरेंट फेजेस के अंदर रिलीज़ करेंगे, एकदम से जो है वो हम रिलीज़ नहीं कर सकते, या फिर ये कि ऐसा ऐसा करके करेंगे और लोग ताकि उसको सही से पढ़ सकें। I don't know new चीज़ें उसके अंदर क्या आने वाली हैं, पुरानी क्या ऐड की जाएंगी, लेकिन ये तो ज़रूर कहा जा रहा है कि वो बड़ा है। बड़ा है तो अल्टीमेटली मैंने डिफरेंट बड़ी बड़ी जो भी ब्लॉकचेन्स हैं उनके वाइट पेपर्स पढ़े हैं, तो वो भी मतलब बड़े लेंदी होते हैं, उनको रिसर्च करना, उनको पढ़ना बड़ा मुश्किल काम होता है। अब प्राइस को दोस्तों देख लेते हैं तो यहाँ पर थोड़ी बहुत करेक्शन जो है वो यहाँ पर शिबा इनु की जो प्राइस है उसके अंदर हो रही है और ये वन डे का चार्ट मैं आपको मतलब यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसी को हम छोटे टाइम फ्रेम के अंदर भी देखते हैं तो ज़्यादा सही से पता चलेगा। अब ये वन आवर का चार्ट मतलब एक घंटे का चार्ट हम यहाँ पर देख रहे हैं तो उसके अंदर भी हमें डाउन ट्रेंड नज़र आ रहा है, ठीक है। आप यहाँ पर देखें तो ये हाई बनाने के बाद 0.40112722, मतलब इसके बाद से ये प्राइस जो है वो डाउन नज़र आ रहा है। लेकिन ये ज़रूर कहा जा सकता है पॉसिबली कि ये सारा एग्जॉशन जो है वो इसलिए हो रहा है कि यहाँ पर न्यू बाइंग जो है वो होने वाली है। मे बी उस दिन जाकर अब पंप करे, तब तक कितना गिरता है वो थोड़ा मैं आपको दिखा लेता हूँ। मतलब हम इसको कुछ छोटे टाइम फ्रेम में ही देखने की कोशिश करेंगे ताकि सही से चीज़ें हमें पता चले, क्योंकि अब हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है। यहाँ पर अगर देखें तो ये जो मतलब एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बनती है ना दोस्तों, वो है 0.40101692 पर। यहाँ पर जो है वो प्राइस आ सकता है पॉसिबली, मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट आएगा। यहाँ पर थोड़ी बहुत आप जो है वो डॉलर कास्ट करके अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पॉसिबली कोई बहुत बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पर हो जाए कॉन्फ्रेंस के अंदर 15 और 16 अगस्त को जाकर, तो शायद एक बहुत बड़ा पंप आ जाए, ठीक है। मतलब शिबा इनु के अंदर तो अल्टीमेटली आना है, बोन में भी आएगा, लेकिन शिबा मेरा ख्याल है कि शायद मतलब लगता है ऐसे कि बोन से भी ज़्यादा आ जाए, ठीक। अब ज़रा बोन को देख लें तो बोन का जो प्राइस है दोस्तों, मतलब वन डे के चार्ट के अंदर आज अच्छा खासा डाउन आया, बल्कि बहुत ज़्यादा कह सकते हैं किसी हद तक हम, मतलब ये कि तकरीबन ये 15 सेंट तक इसके अंदर गिरावट आई है। क्या ऐसी कोई अनाउंसमेंट हुई है जिसको लेकर मतलब बोन के जो होल्डर्स हैं या जो बायर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो मायूस हुए हैं, डिसअपॉइंटमेंट हुई है? I don't think so. मेरा ख्याल है वंस अगेन यहाँ पर ये जो सपोर्ट लाइन यहाँ पर बन रही है ना दोस्तों, zero one point three six, one point three six मतलब ये छियालीस पर है, तो यहाँ पर छत्तीस पर एक सपोर्ट हमें नज़र आ रही है। पॉसिबली यहाँ पर चालीस तक जो है वो प्राइस आ सकता है। इस वक्त छियालीस पर है, सैंतालीस पर चल रहा है, तो ये पैंतालीस तक मतलब वन डॉलर और पैंतालीस सेंट तक ये आ सकता है। यहाँ से फिर एक जंप मार सकता है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप जो वीडियो है वो थोड़ा वक्त के बाद देख रहे होंगे तो ये प्राइस में चेंज जो है वो आपको नज़र आ सकता है, इसको नज़रअंदाज कीजिएगा। मतलब हम तो जो चार्ट हमारे सामने होगा उसी को देखकर जो है वो एनालिसिस यहाँ पर करेंगे ना, लेकिन उसके भी डाउन आता है तो 1.3637 तक जो है वो एक सपोर्ट लाइन है। मेरा ख्याल है कि यहाँ तक भी एग्जॉर्शन मतलब एक बड़ी यहाँ पर हो सकती है। उसके बाद वेट किया जाएगा कि अनाउंसमेंट क्या आती है। यहाँ पर प्रॉफिट टेकिंग अल्टीमेटली हो रही है, लोग जो है वो यहाँ से प्राइस बार बार जो है वो नहीं बढ़ रहा था तो यहाँ पर सेलिंग हुई। अब वेट किया जाएगा कि क्या अनाउंसमेंट आती है, shibarium लॉन्च होता है या नहीं होता, क्योंकि ये सारी स्पेक्यूलेशंस जो भी यहाँ पर चल रही है, जितना भी पंप है वो ज़्यादातर इस चीज़ को लेकर है कि शायद shibarium रिलीज होगा। अब मैं उस बात पर आता हूं जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको कही थी कि मेरा अपना ख्याल ये कि shibarium जो है वो कॉन्फ्रेंस के अंदर, इस ये जो सबमिट होने जा रहा है इसके अंदर रिलीज नहीं होगा या ड्यूरिंग that period जो है वो नहीं होने वाला।
ये अभी और टाइम लेंगे, यहाँ पर वर्ल्ड पेपर जो है वो शो होगा और फिर यहाँ पर पॉसिबली मतलब एक टाइम फ्रेम जो है वो दिया जाए कि हम इतने वक्त के अंदर इसको रिलीज़ करने वाले हैं, ये चीज़ है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो पॉसिबली दोस्तों प्राइस जो है वो क्रैश भी यहाँ पर कर सकता है, क्योंकि मेरा अपना ख्याल ये है, जैसे मैंने कहा कि स्पेकुलेशंस ये हैं कि shibarium रिलीज़ होगा। अगर वहाँ पर ये होता है कि shibarium को रिलीज़ हम एक साल के बाद जाकर करेंगे तो बहुत बड़ा क्रैश भी आ सकता है, अगर मतलब ऐसा होता है तो। वैसे इस चीज़ के चांस बहुत कम है, क्योंकि सतोशी कुसामा ने बार बार ये भी कहा है कि सून सून सून, तो हम बहुत ही जल्द shibarium को रिलीज़ करने जा रहे हैं। और उन्होंने जो टाइम फ्रेम दिया हुआ था जब ये बीटा वर्जन रिलीज़ किया था, वो टाइम फ्रेम भी बिल्कुल कॉन्फ्रेंस से मिलता जुलता है। वैसे मैंने आपको जो टाइम दिया था आपको याद होगा, मेरा ख्याल है मार्च के अंदर ही मैंने कहा था कि मुझे लगता है कि ये सितंबर के अंदर रिलीज होगा, सितंबर मैंने कहा था। अगस्त 15 एंड 16 को ये कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, तो मुझे ऐसा लगता है कि वन मंथ मोर ये जो है वो ले सकते हैं। अच्छा, अब बात है कि बहुत सारे दोस्त जो है वो bone में अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं कर सके, ये प्राइस देख रहे हैं कि किस तरह से डाउन आ रहा है। अगर डाउन आता है तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी होगी दोस्तों। Gate.io पर आप अकाउंट बनाकर यहाँ पर इसको बाय कर सकते हैं। बिटगेट पर ये मौजूद नहीं है, Binance पर मौजूद नहीं है, coinbase पर नहीं है, तो बहुत सारे अभी एक्सचेंजेस ऐसे हैं जहां पर आपको bone token नहीं मिल सकता। Gate.io पर मौजूद है, आप यहां पर अकाउंट बनाएं और यहां पर बाय कर सकते हैं। P2P आप करके यहां से डॉलर्स भी बाय कर सकते हैं और सारा सीन जो है वो हो सकता है। अगर आपके पास Binance पर डॉलर्स पड़े हुए हैं तो वहां से ट्रांजेक्शन करके आप Gate.io पर ले आएँ और यहाँ से आप इस तरह से बड़े ईजी तरीके से भी बाय कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि Shiba स्वैप पर जाकर आप इसको बाय करें, या फिर यूनी स्वैप पर जाकर इसको बाय करें, या फिर सुशी स्वैप पर जाकर इसको बाय करें। ये भी आपके लिए एक ईजी तरीका है। सो I hope कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।